जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है पुष्कर और आप देख रहे हैं techscrew. और आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे किस तरीके से आप अपने iPhone के स्क्रीन को मिरर कर सकते हैं अपने Smart TV पे। और आप चाहे android TV यूज़ कर रहे हो, सैमसंग का TV हो जो टाइजन ओएस पे चलता है, एलजी का TV हो या कोई और ब्रांड का TV हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। आपको जो ये मेथड हम बताएंगे आज के इस वीडियो में, उसके थ्रू आप अपने iPhone के स्क्रीन को मिरर कर पाएंगे। TV में बस इतना रिक्वायरमेंट है कि जो आपका TV है वो WiFi से कनेक्ट हो सकता हो, मतलब कि आपके TV में WiFi कनेक्शन का सपोर्ट होना चाहिए। यहाँ पे आपको डेडिकेटेड WiFi कनेक्शन का रिक्वायरमेंट नहीं है। अगर आप अपने iPhone के स्क्रीन को मिरर करना चाहते हैं तो आप अपने iPhone के पर्सनल Hotspot के थ्रू भी अपने TV को कनेक्ट करके iPhone के स्क्रीन को जो है मिरर कर सकते हैं। बट कुछ एप्लीकेशन जैसे कि अमेज़ॉन प्राइम हो गया, नेटफ्लिक्स हो गया, जिनका जो कंटेंट है वो कॉपीराइटेड कंटेंट है, तो उनके स्क्रीन को मिरर नहीं कर पाएंगे आप इस मेथड से। आपको जो है Chromecast फीचर का यूज़ करना होगा और Chromecast के लिए आपके TV में बिल्ट इन Chromecast होना चाहिए या फिर आप एक्सटर्नल Chromecast यूज़ कर रहे हो। और iPhone से अगर Chromecast फीचर को यूज़ करना है अमेज़ॉन प्राइम, नेटफ्लिक्स को कास्ट करने के लिए अपने TV पे, तो आपको एक डेडिकेटेड WiFi कनेक्शन का रिक्वायरमेंट होगा जिससे आपका iPhone और आपका TV जो है दोनों कनेक्टेड हो। इसके अलावा यूट्यूब को जो है आपको जो हम मेथड बताएंगे उससे भी आप मिरर कर सकते हैं अपने TV पे। यूट्यूब को आप Chromecast भी कर सकते हैं, बट यूट्यूब को Chromecast करने के लिए आप पर्सनल Hotspot के यूज़ करके भी जो है कास्ट कर सकते हैं और डेडिकेटेड WiFi कनेक्शन है तो भी आप कास्ट कर सकते हैं। वीडियो को पूरा देखिए, अलग-अलग तरीके से अलग-अलग कंडीशंस में कैसे आप iPhone के स्क्रीन को मिरर करेंगे वो सारा कुछ हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। सो, सबसे पहला तरीका जिसमें हम अपने iPhone के स्क्रीन को मिरर करेंगे और पर्सनल Hotspot का यूज़ करेंगे। फिलहाल यहाँ पे कोई भी एयरप्ले का रिक्वायरमेंट नहीं होगा, एयरप्ले सपोर्टेड डिवाइसेज नहीं भी है तो भी जो है आप मिरर कर पाएंगे। फिलहाल यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा TV जो है वो इंटरनेट से कनेक्टेड नहीं है। तो यहाँ पे आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि मेरा जो TV है वो फिलहाल डिस्कनेक्टेड है। तो सबसे पहले यहाँ पे हम अपने iPhone पर्सनल Hotspot को ऑन करते हैं और पर्सनल Hotspot ऑन करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं TV स्क्रीन भी जो है आपको साइड में दिख रहा होगा। तो यहाँ पे हम डिस्कनेक्टेड पे टैप करते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरा iPhone जो है वो कनेक्टेड हो गया। अगर आप फर्स्ट टाइम कनेक्ट करेंगे तो आपको पासवर्ड एंटर करना पड़ेगा। एक बार जब वो कनेक्टेड हो जाता है उसके बाद आपको अपने iPhone में जो है ना एक एप्लीकेशन का रिक्वायरमेंट होगा। तो यहाँ पे हम ऐप स्टोर पे चलते हैं। आपको ये रेप्लिका ऐप जो है वो इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद फटाफट से हम इसको ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पे कुछ ऐसा ऑप्शन आएगा, फिर यहाँ पे आप कंटिन्यू पे टैप करेंगे। कंटिन्यू पे टैप करने के बाद यहाँ पे आपको ओके कर देना है। ओके पे टैप करने के बाद अलाउ कर देना है और यहाँ पे मेरा TV जो है वो शो कर रहा है बिकॉज ये पर्सनल Hotspot से कनेक्टेड है। नॉट नाउ पे टैप करेंगे। हो सकता है कि इसमें आपको कुछ एड्स देखने के लिए मिले। अब यहाँ पे TV जो है वो शो कर रहा है जो मेरे iPhone के Hotspot से कनेक्टेड है। यहाँ पे हम TV पे टैप करेंगे और यहाँ पे स्टार्ट ब्रॉडकास्ट पे टैप करेंगे। तीन सेकंड का काउंटडाउन चलेगा और उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे ब्लूटूथ का परमिशन आया, ओके कर दिए और मेरा जो android TV है उस पर iPhone का स्क्रीन जो है वो मिरर हो चुका है। अब यहाँ पे हम स्टॉप करते हैं, कुछ और सेटिंग्स जो है वो आप आपको पहले दिखा देते हैं। यहाँ मिरर एंडेड लिखा हुआ आ गया है। तो यहाँ पे कनेक्ट करने से पहले जो है ना आप कुछ सेटिंग जो है अपने TV के लिए कर सकते हैं। यहाँ पे आपको थ्री लाइन्स जो है वो दिख रहा है।
थ्री लाइन्स पे आपको टैप करना है। सबसे पहले तो यहाँ पे आपको वॉल्यूम का सेटिंग मिलता है, तो यहाँ से आप वॉल्यूम जो है वो इंक्रीज़ डिक्रीज़ कर सकते हैं। बाय डिफ़ॉल्ट अगर ये 25% पे सेट रहता है ना, तो जैसे ही आप TV से कनेक्ट करते हैं, मिरर करते हैं, तो TV का जो वॉल्यूम रहेगा वो 25% पे रहेगा। मैक्सिमम वॉल्यूम अगर 100 है तो 25 पे रहेगा। फिर यहाँ पे आपको क्वालिटी का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे आप स्पीड सेलेक्ट कर सकते हैं। इसमें डीले आपको बहुत कम देखने के लिए मिलेगा, बट क्वालिटी थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ होगा। इसके बाद बैलेंस सेटिंग में बैलेंस डीले और बैलेंस क्वालिटी और मैक्सिमम क्वालिटी आपको इसमें मिलेगा, बट हो सकता है थोड़ा सा डीले जो है वो देखने के लिए मिले। फिर यहाँ पे आप एस्पेक्ट रेशियो सेलेक्ट कर सकते हैं, ऑटो है, नॉर्मल है, मैक्सिमाइज मैक्सिमाइज है, तो हम यहाँ पे नॉर्मल में रहने देते हैं। फिर यहाँ पे मोड है जिसमें ऑटो है, इमेज है, ऑडियो है और इंटरकॉम है। ओरिएंटेशन में आप up, left, right, down, inverted जो है वो सेलेक्ट कर सकते हैं। और जैसे ही कनेक्ट होता है ना तो एक साउंड आता है, तो अगर आपको वो साउंड नहीं चाहिए, आई होप जब पहला बार हम कनेक्ट किए थे तो आपको वो साउंड जो है वो सुनाई दिया होगा, तो वो साउंड अगर आपको नहीं चाहिए तो आप यहाँ से इसको ऑफ कर सकते हैं। हम इसको ऑफ कर दिए हैं। और TV का जो वॉल्यूम है उसको थोड़ा सा हम कम कर देते हैं, टेन नाइन परसेंट पे रहने देते हैं। कट करते हैं और वापस से अब जो हम यहाँ पे अपने TV पे सेलेक्ट करते हैं, स्टार्ट ब्रॉडकास्ट पे टैप करते हैं और यहाँ पे तीन सेकंड के काउंटडाउन के बाद आप देख सकते हैं कि मेरे TV स्क्रीन पे मेरा iPhone जो है वो मिरर हो चुका है। अब यहाँ पे अगर आप होम बटन को प्रेस करते हैं तो भी जो है iPhone का स्क्रीन जो है मेरे TV पे मिरर्ड है और काफ़ी स्मूथ सा एक्सपीरियंस है, कोई भी लैग वैग आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा। हल्का सा डीले जो है आपको देखने के लिए मिल सकता है, बट वो आपके नेटवर्क कनेक्शन इंटरनेट पे डिपेंड करेगा। तो यहाँ पे ये जो स्क्रीन है ये मिरर हो गया और इस मिररिंग प्रोसेस के बाद आप कोई भी iPhone का स्क्रीन जो है वो मिरर कर सकते हैं। यहाँ पे अगर हम यूट्यूब ऐप को ओपन करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक वीडियो जो है हम प्ले कर रहे हैं, एक एक करके जो है इसका सारा पार्ट जो है वो निकाल लेते हैं बाहर और असेंबली भी आपको देखने के लिए मिल जाएगा।
पैकेज है जो आपको देखने के लिए मिलता है। तो अब एक एक करके जो है इसका सारा पार्ट जो है वो निकाल लेते हैं बाहर और असेंबली भी आपको देखने के लिए मिल जाएगा।
आई होप ये बट जब आप यूट्यूब पे वीडियो प्ले करते हैं ना तो आपको iPhone पे भी साउंड आता है और TV पे भी साउंड आता है।
आई होप ये
बट यहाँ पे अगर हम अपने iPhone का साउंड जो है एकदम ज़ीरो कर देते हैं और उसके बाद अगर हम वीडियो प्ले करते हैं
ऊपर वाला पोर्शन है, क्वालिटी जो है एकदम हार्ड प्लास्टिक है।
तो फिर सिर्फ TV पे साउंड आएगा, iPhone पे साउंड नहीं आएगा। तो आपको अपने iPhone का साउंड जो है म्यूट कर देंगे, फिर भी आपको TV पे साउंड आएगा। इसके अलावा अगर हम इसको फुल स्क्रीन में कर देते हैं तो आप देख सकते हैं पूरा एज टू एज जो है आपको TV पे देखने के लिए मिल रहा है। और जो क्वालिटी है वो उसमें हमको कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, काफ़ी अच्छा क्वालिटी है, जैसा आप YouTube में सेलेक्ट करके रखेंगे वैसा ही।
और इसे ब्रेक वेक नहीं होगी, आप ऑन कैमरा चेक कीजिएगा, अच्छा रहेगा। अब यहाँ पे बहुत सारा केबल्स है।
अब यहाँ पे हम आपको बैक लेके चलते हैं और फटाफट से एक बार Amazon Prime पे दिखा देते हैं। जैसे कि हम Amazon Prime पे अगर कोई वेब सीरीज़ रन करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि Amazon Prime पे जो वेब सीरीज़ है मेरे iPhone पे तो चल रहा है, बट वहाँ पे आप देख सकते हैं कि ऊपर TV में ये नहीं चल रहा है। तो ठीक है, Amazon Prime में हम आपको पहले ही बताए हैं कि कॉपीराइट कंटेंट के साथ जो है इसको प्रॉब्लम होता है, तो इस तरीके से आप मिरर तो नहीं कर पाएंगे। अब अगर आपको अपने iPhone के स्क्रीन मिररिंग प्रोसेस को एंड करना है तो यहाँ पे आपको करना क्या है कि या तो आप ऊपर स्टेटस बार में जो रेड कलर में शो कर रहा है इसके ऊपर आप टैप करेंगे, और या स्टॉप पे टैप करेंगे और आपका जो screen mirroring है वो एंड हो जाएगा। रेप्लिका ऐप के थ्रू अगर आप screen mirroring कर रहे हैं अपने iPhone को अपने TV पे, तो इसका एक लिमिटेशन भी है कि अगर आप अपने iPhone के स्क्रीन को ऑफ करते हैं तो जो screen mirroring है वो एंड हो जाता है। अब यहाँ पे हम आपको दिखाते हैं, अभी जो TV है हमारा वो अभी भी मेरे iPhone के Hotspot से कनेक्टेड है। तो किस तरीके से आप अपने यूट्यूब को Chromecast कर सकते हैं, तो सबसे पहले हम यहाँ पे यूट्यूब ऐप जो है वो ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद जो है ना आपको ऐसा कुछ होम स्क्रीन देखने के लिए मिलेगा और यहाँ पे आपको Chromecast का आइकन मिलेगा, इसके ऊपर आपको टैप करना है। तो यहाँ पे हम टैप किए और यहाँ पे आपको लिंक विथ TV कोड लिखा हुआ आ रहा है, तो आपको लिंक विथ TV कोड पे जाना है और आपको ऐसा सा बॉक्स मिल जाएगा और यहाँ पे नीचे में नंबर्स है जिससे आपको कोड एंटर करना है। अब यहाँ पे हम आपको TV पे लेके चलते हैं। TV पे आपको जो है यूट्यूब ऐप को ओपन कर लेना है। तो यहाँ पे हम TV पे यूट्यूब ऐप ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे जो है ना सेटिंग में आना है। सेटिंग में आने के बाद यहाँ पे आपको नीचे लिंक विथ TV कोड में जाएंगे तो आपको एक कोड दिख जाएगा। अब ये कोड जो है हम अपने iPhone में एंटर कर देते हैं। एक बार जब आप कोड एंटर कर देंगे ना, उसके बाद यहाँ टिक आ जाएगा और आपको लिंक पे टैप कर देना है। लिंक पे टैप करने के बाद आपको ऊपर में जो है यहाँ पे दिखेगा Chromecast जो है आपका सक्सेसफुली कनेक्टेड हो चुका है और आपको नीचे में एक नोटिफिकेशन भी आ जाएगा। अब एक बार जब यहाँ पे कास्ट का आइकन जो है आपको इस टाइप का दिखता है वाइट कलर का, मतलब कि Chromecast जो है वो सक्सेसफुली कनेक्टेड हो गया है। उसके बाद जो है आप किसी भी वीडियो को सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे आप टैप करेंगे, प्ले करेंगे, यहाँ पे आपको प्ले पे टैप करना है और यहाँ पे आपका जो है ना यूट्यूब वीडियो जो है वो प्ले नहीं होगा आपके iPhone पे, वो प्ले होगा आपके TV पे और यहाँ पे आप उसके साउंड को कंट्रोल कर सकते हैं। अब यहाँ पे जो आप iPhone से साउंड कंट्रोल करते हैं वो साउंड जो है वो आपके TV पे भी कंट्रोल हो जाएगा।
है I think वो इसके नीचे लगेगा। और ये कुछ हैंडल्स है, देखते हैं इसको कैसे असेंबल करना है, वो सारा कुछ तो इसमें मिलेगा नहीं ये पूरा यूज़र मैनुअल समझ सकते हैं आप, जिसकी मदद
तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि हमें ये हमारे iPhone पे नहीं प्ले हो रहा है, ये हमारे TV पे प्ले हो रहा है। अब आपको ये जो यूट्यूब का Chromecast है इसको डिस्कनेक्ट करना है, तो यहाँ पे आपको डिस्कनेक्ट का आइकन मिलता है, डिस्कनेक्ट पे टैप करेंगे।
और अब फटाफट से हम
इसके अलावा अगर आपको अमेज़ॉन प्राइम या नेटफ्लिक्स को अगर कास्ट करना है अपने TV पे, तो आपको जो है अपने iPhone को और अपने TV को एक डेडिकेटेड WiFi से कनेक्ट करना पड़ेगा। तो अब यहाँ पे हम क्या करते हैं कि हम अपने iPhone और अपने TV को एक दूसरे Hotspot से, दूसरे डिवाइस के Hotspot से कनेक्ट कर देते हैं और उसके बाद फिर हम आपको दिखाते हैं, बिकॉज यहाँ पे फिलहाल जो है Chromecast का आइकन जो है यहाँ पे नीचे में शो करता है, जो अभी शो नहीं कर रहा है। सो फ्रेंड्स, अब आप यहाँ स्क्रीन पे देख सकते हैं कि फिलहाल जो मेरा ये TV है ये गैलेक्सी टैब S7 के WiFi से कनेक्टेड है और यहाँ पे आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि ये जो मेरा iPhone है ये भी गैलेक्सी टैब S7 के WiFi से कनेक्टेड है। अब यहाँ पे अगर हम अपने iPhone पे अमेज़ॉन प्राइम ऐप को ओपन करते हैं तो यहाँ पे आपको नीचे में जो है ना एक Chromecast का बटन जो है वो शो करेगा इस तरीके का। अब इसके ऊपर आप टैप करेंगे और उसके बाद यहाँ पे आपको डिवाइस जो है वो शो कर रहा होगा स्क्रीन पे और इसके बाद आप डिवाइस पे टैप करेंगे अपने TV पे और यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके का आपको स्क्रीन जो है वो देखने के लिए मिल जाएगा। और उसके बाद जो है आप अपने अमेज़ॉन प्राइम जो आपके iPhone पे है उसको आप कास्ट कर सकते हैं Chromecast. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो मूवी है ये मेरे TV पे कास्ट हो गया है, बट मेरे मोबाइल पे यानी iPhone पे जो है ये प्ले नहीं हो रहा है। iPhone पे एक स्टिल स्क्रीन जो है टेनेट का यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। इवन अगर हम यहाँ ऐप से बाहर भी चले जाते हैं तो भी मूवी जो है वो कंटिन्यू प्ले होता रहता है मेरे TV पे। तो इस तरीके से आप Chromecast कर सकते हैं अमेज़ॉन प्राइम या नेटफ्लिक्स को। सो फ्रेंड्स, आप इस वीडियो में देखें किस तरीके से आप अपने iPhone के स्क्रीन को मिरर कर सकते हैं अपने TV पे Personal Hotspot का यूज़ करके रेप्लिका ऐप के थ्रू। यूट्यूब को अगर आपको कास्ट करना है तो आप रेप्लिका ऐप के थ्रू भी मिरर कर सकते हैं यूट्यूब ऐप को, या फिर आप यूट्यूब ऐप को Chromecast कर सकते हैं Personal Hotspot का यूज़ करके। अमेज़ॉन प्राइम, नेटफ्लिक्स जैसा कंटेंट जो है उसको अगर आपको कास्ट करना है तो आपको एक डेडिकेटेड WiFi कनेक्शन का रिक्वायरमेंट होगा और Chromecast का रिक्वायरमेंट होगा। अगर आपके TV में है तो आप कर पाएंगे। बाकी जो ये मेथड था आई होप कि आपको क्लियर हो गया होगा। नॉर्मल screen mirroring के लिए आप रेप्लिका ऐप को यूज़ कर सकते हैं, Personal Hotspot के थ्रू आप अपने iPhone के स्क्रीन को मिरर कर सकते हैं अपने किसी भी TV में। यहाँ पे हम आपको रेप्लिका ऐप का एक इमेज दिखा रहे हैं जो कि ऐप स्टोर पे है, और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि किन किन डिवाइसेस पे आप इसको मिरर कर सकते हैं। काफ़ी सारा डिवाइसेस है जैसे Chromecast है, फायर TV है, Android, Sony, Philips, Toshiba, Samsung, Windows, Mac, Switch, PlayStation, Xbox and many more. तो ईजिली जो है आप इन सारे डिवाइसेस पे, इन सारे प्लेटफॉर्म्स पे रेप्लिका ऐप यूज़ करके स्क्रीन को मिरर कर सकते हैं अपने iPhone का। बाकी अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बिकॉज बिल्कुल फ्री है। iPhone से रिलेटेड अगर आप कोई और कंटेंट देखना चाहते हैं कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल एक लिमिट में कीजिए। देखने के लिए आपका धन्यवाद।